क्या सर्धियों में या बदलते हुए मौसम में आपके हाथों का टेक्स्चुर चेंज हो जाता है हाथ बहुत ही डार्क से लगते है ड्राइनस रहती है रुफनेस रहती है चाहे जितना मरजी क्रीम या मौस्ट्राइजर अप्लाई कर लीजिए हाथों में इसे ड्राइनस और dullness बिल्कुल भी नहीं चाती है तो आज definitely ये वीडियो आपके लिए ही होने वाला है बहुत ही simple से two steps हमें follow कर रहे हैं, बहुत ही simple सी चीजों से जो की घर में ही available है पहली ही application में आपको बहुत जादा फरक दिखेगा हाथ ना की सिरफ bright और clean हो जाएंगे साथ ही साथ बहुत ही जादा soft and supple लगेंगे, आपको अपने हाथों की skin बहुत ही जादा breathable लगेगी, तो वीडियो को कहीं पे भी miss out नहीं करना है end तक देखना है, अदरवाइस आप कोई नो कोई step को miss out कर जाएंगे सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक यू सो मच और अगर अभी तक नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूं amazing DIYs, product reviews and haul videos so without wasting any more time let's get started with the video step 1 scrubbing first ingredient है salt जो भी नमक आप खाने के लिए यूस करते हैं उसे ही ले ले लेंगे ये बहुत अच्छे से dirt remove करता है, skin और pores को clean करता है और moisture को skin में lock करके रखता है second ingredient है नीबू नीबू बहुत ही अच्छा exfoliator है as in bleaching agent काम करता है, skin को light और bright बनाता है एक साफ container में 3 टेबल spoon नमक ले लेंगे और साथ में हम कुछ lemon के slice ले लेंगे, अगर आपके पास बजा हुआ lemon peel है तो वो भी कम आ जाएगा lemon को हम salt में dip करके अपने hands पे अच्छे से rub करेंगे, कोशिश कीजिए कि circular motion में ही इसको अच्छे से throughout हम रब करें आप अच्छे से देख पाएंगे कि किस तरह से आपके skin से सारा dirt remove हो रहा है और skin कितनी ज़्यादा light और bright दिख रही है step 2 moisturizing पहला ingredient grease lean, बहुत अच्छे से skin को heal करती है, moisturize करती है और protect करके रखती है second ingredient है vitamin E capsules evion 400, ये किसी भी chemo shop पे ये भी आपको easily मिल जाएगी और third है हमारा coconut oil coconut oil नहीं है तो आप olive oil भी ले सकते हैं या almond oil भी ले सकते हैं ये हर तरीके की skin infection के लिए workout करता है, हाथों को बहुत ज़्यादा moist रखता है और इस liquid को store करने के लिए लेंगे एक clean container सबसे पहले glycerine 3 tablespoon लेंगे, ये skin को heal करती है, moist रखती है skin के लिए बहुत ही ज़्यादा gentle और safe है फिर हम लेंगे coconut oil, olive oil या almond oil जो भी आपकी preference हो, 2 tablespoon लेंगे और इस mixture में mix कर देंगे, ये help करते हैं skin infection को reduce करने में और skin को रखते हैं hydrate next time लेंगे vitamin E की capsules, 2 मैंने evion 400 use करी है आपको किसी भी chemist shop में easily मिल जाएगी ये help करती है hyper pigmentation और wrinkles को remove करने में इसको किसी भी pin या फिर scissor की help से prick करके हम इसका oil निकाल लेंगे और इसको हम glycerine और oil में अच्छे से mix up कर लेंगे ये सारा procedure scrubbing का और wash rising का हमें करना है रात को जब हम सारे काम से through हो जाएं तब ये last में हम करेंगे scrubbing करने के बाद wash rise करेंगे अपने हातों को 3-4 drops लेंगे और अच्छे से अपने हातों पे इसको हम apply करेंगे और as it is छोड़ देंगे बचे हुए liquid को हम एक clean container में फिल कर देंगे ये आपका 1 month तक बहुत ही easily चल सकता है इसको आप चाहे तो fridge में store करके भी रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होगा आज का ये वीडियो आपके लिए helpful होगा अपना feedback ज़रूर शेयर कीजिएगा Instagram पर मुझे DM कीजिए अपनी pictures अपना feedback ताकि मैं उसको आगे भी और लोगों के साथ शेयर कर सको बहुत ही जल्दी मिलेंगे next वीडियो में Till then stay safe and be healthy See ya